Hey what's up guys, this is Siddharth, welcome back to our channel Siddharth fitness. So guys, सबसे पहले तो मेरे जितने भी सब्सक्राइबर हैं उन लोगों को सॉरी, क्योंकि मैं बहुत दिनों से वीडियो अपडेट नहीं कर रहा था और आज मैं एक नए टॉपिक पे एक वीडियो लेके आया हुआ हूँ। आज मैं बात करूँगा stretch marks पे। तो वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप लोगों ने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो किस बात की देर यार, बिल्कुल फ्री है, प्लीज़ सब्सक्राइब कर ले और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दे ताकि हमारे आने वाली वीडियो की कोई भी नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंच सके।
When I close my eyes, I can almost see it. When I take a breath, you fill up my lungs. And if my mind worked backwards just for a minute, mm, I
तो गाइस, जैसा कि मैंने बताया आज मैं बात करने वाला हूँ stretch marks पे। तो सबसे पहले बात कर लेते हैं कि ये क्यों होता है या फिर कैसे होता है। तो गाइस, ये उन लोगों में अधिकतर पाया गया है जो लोग bodybuilding करते हैं। देखिए, इसके होने का एक से दो मेन रीज़न ये है कि अचानक से आपकी बॉडी जब वेट गेन करती है या फिर अचानक से आपकी बॉडी जो है वेट लॉस करती है। Uh, सबसे पहले अगर हम बात करें तो अगर आप जिम लगाना शुरू करते हैं तो शुरुआती दो से तीन साल के अंदर आपके stretch marks आपको पड़ सकते हैं, क्योंकि उस समय जो अगर आप जिम लगाना शुरू कर रहे हैं तो शुरुआती दो से तीन साल में आपकी बॉडी का जो ग्रोथ है वो बहुत हद तक ज़्यादा होगा। उस समय आपकी मसल्स मैच्योरिटी उतनी नहीं होती जितने की दो या तीन साल के बाद होती है। तो गाइज, इसीलिए जो है हमारा हमारे बॉडी में stretch marks हो जाते हैं। देखिए, आ, हमारा जो मसल्स है, हम जब वर्कआउट करते हैं तो वो मसल्स जो है वो खींचता है और वो खींचता है और खींचने से उसके अंदर का जो लेयर होता है, स्किन के अंदर का जो लेयर होता है वो फट जाता है और जिसके कारण हमें मार्क्स पड़ जाते हैं। ऐसा नहीं है कि ये कोई बीमारी है, लेकिन हाँ थोड़ा अजीब फील होता है अगर किसी को stretch marks रहे तो वो सोचते हैं कि मैं अगर स्विमिंग पूल में जा रहा हूँ या फिर किसी जगह पे जा रहा हूँ और मुझे शर्ट उतारना पड़े या टी शर्ट उतारना पड़े तो थोड़ा सा बुरा उन लोगों को महसूस होता है। तो गाइज़, मैं आपको बता दूं कि ये बुरा मानने वाली चीज़ नहीं है। क्या करें अगर आपको stretch marks हो गया, क्या कर सकते हैं आप, इसकी कोई इलाज भी नहीं है। मैं आपको बता दूं, ये सुन के आपको बुरा लगेगा, लेकिन ये आपके हार्ड वर्क को दर्शाता है। आपने जो हार्ड वर्क करा है वो दिखा रहा है stretch marks. लेकिन ऐसा नहीं है कि मैं आपको दिल रखने के लिए बात बोल रहा हूँ। गाइज, अगर हम बात करें कि इससे कैसे बचा जा सकता है तो आ, मैं साफ साफ आपको ये बात बता दूँ, ना कि घुराते फिराते। आ, मैं आपको साफ साफ ये बात बता देना चाहता हूँ कि इसका कोई परमानेंट इलाज नहीं है।
आप कुछ भी कर ले, आप कोई भी प्रोडक्ट लगा ले, आप कोई भी दवा खा ले, लेकिन आपका जो है stretch marks परमानेंटली ख़त्म होने वाला नहीं है। हाँ, इससे आप बच सकते हैं ताकि अगर आपकी थोड़ी सी stretch marks है तो वो आगे चल के तीन साल, चार साल, दो साल बाद आगे चल के वो बढ़े नहीं, वो बुरा ना लगे देखने में, वो फैड हो जाए। तो गाइज इससे आप बच सकते हैं और इससे बचने का जो तरीका है वो है कि आप अपने वर्कआउट में वार्म अप एक्सरसाइज को ऐड करें, आप अपने डेली रूटीन में बॉडी को बहुत ज़्यादा पानी दे, बॉडी को हाइड्रेट रखें, आप विटामिन सी की कमी को ना होने दें, आप मिनरल्स जो है वो प्रॉपर मात्रा में लें। अगर ये सब चीज़ करेंगे, अगर आप गंदे खाना को हाथ नहीं लगाओगे, आप आ, कोई भी तेल मसाले की चीज़ लाइक बर्गर, पिज़्ज़ा, ये सब चीज़ों को अवॉइड करें, तो धीरे धीरे जो है वो आपकी स्किन की जो मैच्योरिटी है वो बढ़ती चली जाएगी और वो जो stretch marks है उसका जो मार्क्स नज़र आता है वो बहुत ही फैड हो जाएगा और ये बुरा नहीं लगेगा दिखने में। तो गाइज मैं चाहता हूँ कि ये चीज़ आपको पता चले। छोटी सी इन्फॉर्मेशन थी, कैसी लगी मेरी आज की ये वीडियो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके ज़रूर बताएं, लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दें ताकि हमारे आने वाली वीडियो की कोई भी नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुँच सके। तब तक के लिए tata, bye bye and take care.